Hello everyone, आप सभी का स्वागत है, आप सभी की YouTube चैनल योने क्लासिज में तो आज हम एक बड़ी खुश खबरी के साथ यहाँ पर आप सभी के साथ मिल रही है क्योंकि आपका जो DSSB का एक्जाम है आप सभी को बताया गया था कि 2022 में यानि कि जो नया साल आने वाला उसमें एक्जाम होंगे DSSB के पर फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि DSSB ने क्या किया है अपने जो एक्जाम है उसका कलेंडर जो है यहाँ पर जारी किया है तो फटा-फट हम चेक कर लेते हैं अपना TCT Social Science का एक्जाम कब होगा यानि कि notification कब निकलेगा और एक्जाम कौन से मन्त में होगा यहाँ पर आपको जो vacancies हैं वो तो नहीं बताये गई है तो इसलिए इसको लेकर आप पर चिंता मत कीजे कितने vacancies होंगे कितने नहीं होंगे बस यह सोचना जितने vacancies निकलेंगी उसमें से आपका एक number होगा और आपको क्या teacher बनना है तो यहाँ पर अभी से त्यारी अपने स्टार्ट कर दीजिए और आप सभी का क्या review है मुझे comment box में ज़रूर बतायेगा अगर आप सभी कहेंगे कि अभी से ही deed replace be TZT social science की जो त्यारी है वो करवाई जाए तो मैं अभी से start कर दूँगी और इसके साथ प्ले लिस्ट तो पहले से त्यार है काफे सारी वीडियोज है पर अभी बहुत सारा sleep is आप सभी का बाकी है तो आप सभी बतायेगा और बाकी किसी को भी देखना है अपना कोई भी exam जो उसके लिए मैं ये जो पीडिएफ है इसका जो link है डाउनोड करने का description box में दे दूँगी वहाँ पर जाकर आप डाउनोड कर सकते हो तो फटा-फटा हम जो है अपना TZT देख लेते हैं तो देखिए ये official है इसे आपको पता चल रहा होगा यहाँ पर और ये दिखिए आपका TZT social science का exam कब होगा तो TZT की जो post है वो कौन-कौन सी है English, Mathematics, Social Science, Natural Science, Sanskrit, Urdu, Punjabi और Hindi इन सब की है और इन में क्या है आपका जो TZT social science का उसका exam जो है आपका 7 महीने में होगा ठीक है, 7 महीना यानि कि जो लाइका होता है उसमें आपका exam conduct करवाया जाएगा और notification आपके 5 महीने में निकलेगा यानि कि अब बस आपके पास 7 महीने हैं और आपको त्यारी अभी से करेंगे तो तभी क्या है आपका selection हो पाएगा तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप like कर सकते हो और share कर सकते हो और आप यह कर सकते हो लिस्ट के लिए इसक्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी वहाँ पर जाकर आप त्यारी करने स्टार्ट कर दीजिए और अपना रिफ्यू जो है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा धन्यवाद